नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे COP 25, COP 25, जिसमें Climate Change का क्या असर पड़ने वाला है और क्या कदम दुनिया उठा सकती है, उसके बारे में जो चर्चा हो रही है। रघु, ये स्पेन में COP 25 की मीटिंग हो रही है, इसमें अमेरिका भी कॉप क्या यूनेप से एक हिसाब से पेरिस एग्रीमेंट से वॉकआउट कर गया है, तो आपको क्या लगता है इसमें कोई कदम उठाया जा सकता है? क्योंकि यूनेप का रिपोर्ट बड़े निराशाजनक है कि हालत बहुत ख़राब है, तो आपको क्या लगता है COP 25 से कुछ निकलने वाला है?
COP 25 एक्चुअली एक तरह से अगर आप देखेंगे तो वो कॉप 26 के लिए तैयारी है, और COP 26 जो अगले साल 2020 में जो होने जा रहा है, दैट वो वाला जो मीटिंग होगा वो पेरिस एग्रीमेंट के बाद शायद सबसे महत्वपूर्ण मीटिंग होगी, क्योंकि उसमें जितने देशों ने कहा है कि वो अपने प्रदूषण को, अपने उत्सर्जन को इतना कम करेंगे, उस टारगेट को और बढ़ाएंगे। तो उम्मीद यह है कि अगले साल जितना अभी तक लोगों ने कहा है कि हम करेंगे, उससे ज़्यादा लोग आके कहेंगे, क्योंकि जो आपने कहा कि ये निराशाजनक हालत है, आज के तारीख में यूएनईपी की तरफ से, जिसे एमिशंस गैप रिपोर्ट कहते हैं, वो ये कह रहा है कि आज के दिन जितना हमारा लक्ष्य होना चाहिए, अगर हम दो अंक दो डिग्री सेल्सियस तक हम अपने इसको सीमित रखना चाहें, तो उससे हम 15 गीगा टन पीछे हैं, यानी कि और कटौती होनी चाहिए थे 15 गीगा टन की, जो आज के दिन नहीं है, पेरिस एग्रीमेंट से लेके आज तक।
दो डिग्री सेंटीग्रेड तक, मतलब पेरिस एग्रीमेंट से लेकर आज तक।
तो क्या अगले साल जो नए वायदे किए जाएंगे देशों के द्वारा, क्या वो ये 15 गीगा टन को कवर करेंगे या नहीं? मेरे ख्याल से इस पे चर्चा हालांकि औपचारिक रूप से इस समिट में नहीं होगा, पीछे बैठ के इसके बारे में ज़रूर बातें होंगी, क्योंकि वो निर्णायक होगा जो अगले साल होने जा रहा है।
रघु, अगर हम यूनेप के रिपोर्ट को देखें, साफ है कि 1.5 डिग्री की जो एस्पिरेशन गोल था वो तो मीट होने का कोई संभावना है ही नहीं, क्योंकि उसके मुताबिक जो कट्स होनी थी उतना कट्स तो कतई नहीं कर पाएंगे, साफ है।
सवाल ही नहीं है, बिल्कुल नहीं होगा,
इसके बाद यह भी है कि 2 डिग्री के लिए जो कार्बन बजट कहते हैं कि जितना और कार्बन डाइऑक्साइड हम आबोहवा में छोड़ सकते हैं, टोटल बजट जिसे कहते हैं, जिसका करीब एक हज़ार गीगाटन लगभग की है दो डिग्री के लिए, उसको देखते हुए लग रहा है कि वो बजट जो है हम बहुत तेज़ी से खा रहे हैं।
बिल्कुल।
और ये भी है कि जो इन्होंने टारगेट्स बनाए थे, आपने जो कहा पेरिस एग्रीमेंट में, उस टारगेट से भी हम काफ़ी ज़्यादा एक कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ रहे हैं, एमिशंस हम छोड़ रहे हैं वातावरण में।
बिल्कुल।
तो ये सब देखते हुए ये साफ नज़र आ रहा है कि जो हमारी टारगेट दो डिग्री की थी, अगर इस रफ्तार से चले तो वो तीन से साढ़े तीन डिग्री की तरह ही हम बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल।
क्योंकि जो तस्वीर है, जो कॉप के पहले यूनेप की रिपोर्ट आती है, जो तस्वीर वहाँ आई हुई है, उससे देख रहे हैं कि घटने के जगह एक्चुअली एमिशंस की रफ जो है रफ्तार स्टेडी है, इंक्रीज स्टेडी है, तो बढ़े जा रहे हैं।
बिल्कुल।
तो इस बढ़ोतरी को घटाने की बात तो दूर रही, वो इस फ्लैटन भी नहीं कर रहा है।
नहीं, आ, आज के तारीख में आ, जो सबसे जिन देशों से सबसे ज़्यादा प्रदूषण और उत्सर्जन हो रहे हैं, चीन, अमेरिका, यूरोप, अगर पूरे यूरोपियन यूनियन को साथ लें, भारत, रूस, ये बड़े देश हैं जहाँ से उत्सर्जन बड़ा आता है। पर अगर आप इसको प्रति व्यक्ति ये पर कैपिटा के नज़र से देखोगे तो भारत तो कहीं बहुत पीछे है।
पर कैपिटा की तरफ देखें,
इनफैक्ट जो पूरे दुनिया का जो औसत है उससे भी कम है, एवरेज से भी कम है हमारा।
एवरेज से भी कम है।
तो भारत तो उस हिसाब से कहीं आता नहीं है इस हिसाब में।
उस हिसाब से भारत तो
और अगर हम कटौती कर भी लें तो दुनिया की जो हालात है उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने जा रहा है आज के तारीख में। यूरोपियन यूनियन, अमेरिका और चीन, मेरे ख्याल से इन तीन देशों पे अब निर्भर करेगा कि कितनी, कितना कम होता है। और इसके अलावा कई और देश हैं, ब्राज़ील है जो अमेज़न के जो जंगल है वो कार्बन डाइऑक्साइड को सोखती थी। अब जो सरकार आई है, नई सरकार ब्राज़ील में, वो तो उस उन जंगलों को जलाने में लगी है ताकि उसमें वो फैक्ट्रियां लगाएं या गाय चरने के लिए industrial dairy farming and beef farming करने के लिए उसको किया जा रहा है।
इस्तेमाल करना चाहिए।
वहाँ पे इंडोनेशिया में, रूस में, जापान में, ऑस्ट्रेलिया में, इन देशों ने अपने जो पहले भी कहा था इन्होंने कि हम करेंगे, उससे भी पीछे हट रहे हैं।
तो अगर ये सब देखें, आपने दो सवाल उठाए, एक तो है कि कमिटमेंट्स हम क्या ले रहे हैं, पर दूसरी बात आपने ये भी जिक्र किया कि पर कैपिटा की कॉन्सेप्ट जो है इस पे नहीं है, और बड़े देश के नाम से हिंदुस्तान जिसकी पर कैपिटा एमिशंस बहुत लो है, उसको भी घसीट रहे हैं अमेरिका, जिसकी हिस्टोरिकल एमिशंस और अभी भी हमारे हिंदुस्तान से चौदह गुना जिसकी पर कैपिटा एमिशन ज़्यादा है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये एक गैर बराबरी का बेसिस तो पेरिस एग्रीमेंट से ही है।
बिल्कुल।
तो और उस उस उन चीज़ों पर तो हम तो ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, पर इस पे हम कहे जा रहे हैं कि बड़े देशों की ज़िम्मेदारी है और छोटे देश समूह मिलकर बड़े देश से ज़्यादा हो सकते हैं, उसकी हमें अंदाज़ा नहीं हो रहा है इससे।
ध्यान ही नहीं है क्यों? बड़े देशों की ज़िम्मेदारी। बिल्कुल। और हकीकत तो ये है कि अगर जो आज की हालात है कि उत्सर्जन अभी भी दुनिया के स्तर पे बढ़ते नज़र आ रहे हैं, उसको अगर कम करना है तो अमेरिका तो है ही, और अमेरिका तो अब कदम ही पीछे हटा दिया पेरिस एग्रीमेंट से। चीन और यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन के अंदर जो 27 देश हैं, खास करके जो ईस्टर्न यूरोप के जो देश हैं, पोलैंड, हंगरी इत्यादि, इनमें जो है उत्सर्जन बढ़ रहा है इनका। तो यूरोपियन यूनियन अब कदम उठा रही है ये देखने के लिए कि उनके जो पहले के वायदे थे उसको कितनी हद तक वो पूरा कर सकते हैं। 40% कम करने की बात है, उसमें वो शायद अब एक बिल यूरोपियन यूनियन में पास करने जा रहे हैं पार्लियामेंट में, ताकि पूरे 27 देशों को मिला के अगर देखा जाए तो उसको कम करने की बात है। चिंता है अमेरिका और चीन। जहाँ तक अमेरिका का सवाल है, एक हैरानगी की बात यह है कि मैड्रिड में होने जा रहे ये समिट जो आज शुरू हुआ है, उसमें राष्ट्रपति ट्रंप तो है नहीं, पर वहाँ के कांग्रेस के स्पीकर नैन्सी पेलोसी वो बैठी हैं।
पेलोसी है, नैन्सी पेलोसी,
मैड्रिड में कई राज्य अमेरिका के वो बैठे हैं, कई शहर उनके मेयर भी वहाँ बैठे हैं, साफ दिखाने के लिए कि हालांकि हमारी केंद्रीय सरकार हमें समर्थन नहीं कर रही, अमेरिका की जनता इसको सपोर्ट कर रही है।
शहर
तो ये कितना असर पड़ता है अमेरिका के अंदर वो देखना पड़ेगा। जहाँ तक चीन का सवाल है, उन्होंने पेरिस में वायदा किया था कि 2030-35 के बीच में वो उस लेवल तक पहुंच जाएंगे जहां पे उत्सर्जन उनका घटने लगेगा। तो वो भी देखना है कि वो कितनी जल्दी वो पहुंचते हैं। और अगले साल जैसे हम कह रहे थे कि 2020 में सब देशों ने अपने वायदे को अपडेट करके
नया टारगेट करें।
नया टारगेट इम्प्रूव करना है। तो ये मेरे ख्याल से देखना होगा कि चीन अपने नए टारगेट में क्या कहता है।
देखिए, एक मुख्य चीज़ तो ये है कि चीन कम से कम, हिंदुस्तान भी सोलर एनर्जी का जो है नियोग काफ़ी बढ़ा रहे हैं।
बिल्कुल।
पर अगर हम अमेरिका, यूरोपियन यूनियन को देखें, यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन को देखें, एक ख़ास चीज़ है कि क्योंकि न्यूक्लियर फेज आउट हो रहा है, जर्मनी से भी फेज आउट हो रहा है, तो ये ईस्टर्न यूरोप भी काफ़ी न्यूक्लियर प्लांट्स है, फ्रांस पे पुराने न्यूक्लियर प्लांट्स है, ये जब फेज आउट होंगे तब उससे क्या रिप्लेस किससे होगा, ये देखने लायक बात है।
बिल्कुल है,
और अमेरिका में इस वक्त कोयला और गैस के इस्तेमाल और भी बढ़ रहा है, क्योंकि फ्रैकिंग हो रहा है, पुराने न्यूक्लियर प्लांट्स वहाँ भी फेज आउट हो रहा है, तो सोलर और विंड की बड़े पैमाने पे इस्तेमाल करने के जगह वो एक्चुअली फ्रैकिंग गैस और कोयला का इस्तेमाल अभी भी बढ़ा रहे हैं।
बिल्कुल बढ़ रहा है, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये सब देख के सिर्फ ये चीन में कम से कम ये बात तो है कि वो सोलर और रिन्यूएबल्स की ओर काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, पर ये चीज़ यूरोपियन यूनियन में जिसे कहते हैं मिक्स्ड है, और जापान में भी क्योंकि वो न्यूक्लियर प्लांट्स बंद कर रहे हैं, उन्होंने गैस ऑयल पे बढ़ा दिया है जोर,
बढ़ा रहे हैं, बिल्कुल। बिल्कुल बढ़ रहे हैं, बिल्कुल बंद कर रहे हैं, तो इसलिए बिल्कुल। और जो आपने अभी जिक्र किया इसका, यूनाइटेड स्टेट्स में, अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में कोयले के पावर प्लांट्स बढ़ रहे हैं।
बढ़ रहे हैं,
इनफैक्ट जर्मनी में भी नया कोयले का पावर प्लांट अभी लगाया जा रहा है, क्योंकि जैसे आपने कहा वो न्यूक्लियर कम हो रहे हैं। तो ये एक खतरे का निशाना है आ, सामने कि ये आसान है कहना कि भारत, चीन ऐसे देशों में जहाँ पे अभी भी आ, पावर की, ऊर्जा की कमी है, खास करके अगर आप प्रति व्यक्ति पर कैपिटा के हिसाब से अगर देखेंगे तो आपने अगर उतना उतनी ऊर्जा कम से कम पैदा करना है जो आपके जनता की ज़रूरतों को पूरा करे, तो जाहिर है आपको कहीं ना कहीं से तो ये पैदा करना पड़ेगा। और उसमें हमारे जैसे देश में कोयले के बिना ये हो नहीं सकता आज की तारीख में। पर जहाँ पे हो सकता है, जिनके पास पैसे हैं लगाने के लिए, साधन हैं उनके पास, उनके ग्राहक के पास पैसे हैं ऐसे महंगी ऊर्जा खरीदने के लिए, वो भी अगर आप कोयले पे उतर आए तो जाहिर है माहौल इसमें बिगड़ेगा।
साधन है जिनके पास। और ये भी है कि आज के तारीख पे सोलर का कीमत इतना नहीं है जो पहले था, और इसीलिए ट्रांजिशन कम से कम डेवलप्ड देशों के पास आसान होना चाहिए, क्योंकि लागत सिर्फ पैसा है इसमें आपको सस्ता बिजली पैदा करने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
धन्यवाद रघु हमारे साथ होने के लिए, और आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़क्लिक।